Hello dear students, welcome back to my YouTube channel. So चलिए बेटा जी नेक्स्ट टेस्ट हमारा स्टार्ट होगा। सो आई होप आप लोग इस सीरीज़ को एंजॉय कर रहे होंगे। बहुत सारे बच्चों को बेटा ये पता चल गया होगा कि हमारी तैयारी कितनी चल रही है या आप लोगों की तैयारी कितनी हो चुकी है एक्सेट्रा। फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे बच्चों ने बहुत कुछ पढ़ा होगा लेकिन कॉन्फिडेंट नहीं होंगे, लेकिन इस सीरीज़ के साथ आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि आप लोगों की कितनी तैयारी हो चुकी है या फिर आपने और कितना पढ़ना है। सो, बेटा कुछ टेस्ट हमारे हो चुके हैं। सो नेक्स्ट टेस्ट पर चलते हैं। जिन बच्चों ने अभी तक बेटा test series को ज्वाइन नहीं करा, आप अपनी डेट्स चेक कर सकते हैं। डेट्स के अकॉर्डिंगली बेटा आप अपना टेस्ट प्रिपेयर करके ही टेस्ट दें ताकि आप लोगों की जो प्रिपरेशन है पेपर की फाइनल की वो अच्छे से हो सके। एक बार बेटा ये टू, थ्री और फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएं, इसके बाद हम लोग एमसीक्यूज़ की तैयारी भी इसी तरीके से करेंगे, ठीक है जी। सो संडे वाले दिन बेटा I will try कि आप लोगों को एमसीक्यूज़ या कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें करवाई जाए। बाकी कुछ बच्चों ने बोला है कि जैसे फोर और फिफ्थ जैन को बेटा कुछ बच्चों को क्वेश्चंस में डाउट है, इसके आंसर्स क्या होने, मैंने आपको telegram channel पे शेयर करे हैं इसके आंसर्स, बट कुछ बच्चे हैं जो टेलीग्राम नहीं ज्वाइन कर रहे, सो उनको बेटा संडे को फुल पूरे हफ्ते का जो भी टेस्ट के आंसर्स होंगे वो हम लोग संडे डिस्कस कर लेंगे, ठीक है जी। सो संडे हम लोग डिस्कस करेंगे। सो टाइमिंग आपकी बेटा six to seven P M है Physics के टेस्ट के लिए। शाम को आप लोगों ने टेस्ट सेंड करना है और टेस्ट बेटा ट्राई करें कि टाइम के अंदर ही अपना टेस्ट सेंड करें और टाइम के अंदर ही आ, मुझे सबमिट कर दें, ठीक है जी। सो अगर बाई चांस बच्चे कुछ बच्चों का टेस्ट चेक नहीं हुआ सो टेंशन मत लीजिए, आप सबके टेस्ट चेक हो जाएंगे। बस ये है कि समटाइम टाइम नहीं मिलता या फिर टेस्ट ज़्यादा है, दैट्स वाई टेस्ट चेक नहीं हो पाते, ठीक है जी। सो चलिए बेटा अपना test series नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। आज के बेटा हमारा जो टेस्ट है वो है फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस, सेवेंथ यूनिट के फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस आज हमारा ये टेस्ट है। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को वीडियो को लाइक करना है, मैक्सिमम शेयर करना है, अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। बेटा जी टेस्ट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इनमें से लॉन्ग क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट कौन से हैं। अदरवाइज ये वाली पीडीएफ बेटा मैं ऑलरेडी आप लोगों को प्रोवाइड कर चुकी हूँ telegram channel पे, आप लोग इसकी जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर सकते हो, पढ़ सकते हो। लेकिन बहुत से बच्चे हैं जो नए जुड़ रहे हैं, अभी उन्होंने रिसेंटली चैनल ज्वाइन करा है, सो उनको दिक्कत आ रही है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैम पहले बता दिया करो। सो बेटा ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों ने करने हैं एंड हंड्रेड एंड वन परसेंट बेटा इन्हीं फिफ्टीन क्वेश्चंस में से फाइनल पेपर में आपको दो क्वेश्चंस इन्हीं फिफ्टीन क्वेश्चंस में से देखने के लिए मिल जाएगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट, ठीक है जी।
मान लो आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा और आपको बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है कि मैं क्या पढ़ के जाऊँ, क्या छोड़ कर जाऊँ, आप लोगों ने क्या करना है, कुछ इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ जाओ। बाकी अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ना, छोड़ के जाना है, छोड़ जाओ। जैसे थर्ड क्वेश्चन है बेटा, ये this is the most important question, axial line. Axial line पर, पर आपने इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो पता करनी है। उसके बाद बेटा इक्वेटोरियल लाइन और axial line both are a most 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 important topic, ठीक है, इक्वेटोरियल एंड एक्सियल लाइन। इसके बाद बेटा जो गॉस थ्योरम की तीन क्वेश्चंस हैं, ये तीन के तीन क्वेश्चंस आप लोगों ने अच्छे से प्रिपेयर करने हो गए आपके टोटल फाइव क्वेश्चंस। इसके बाद बेटा लास्ट क्वेश्चन है आपका कैपेसिटर वाला, डाइलेक्ट्रिक स्लैब, ये सिक्स क्वेश्चंस कर जाओ। Hundred and one percent in six question में से एक क्वेश्चन आपको पेपर में ज़रूर देखने के लिए मिलेगा, ज़रूर, ठीक है जी। I think बेटा इतना बड़ा हिंट बहुत ज़्यादा है कि आपको पता चल रहा है कि पेपर में कौन से क्वेश्चंस आएँगे। सो ये फिफ्टीन क्वेश्चन बेटा आप लोगों ने अच्छे से प्रिपेयर करने हैं, इन्हीं में से पक्का पेपर आ जाएगा, ठीक है जी। सो दो क्वेश्चंस आएँगे, दोनों में से एक ही क्वेश्चन करना है। मान लो इनमें से कोई और क्वेश्चन आ गया, कोई क्वेश्चन मान लो किसी टीचर को कोई और क्वेश्चन लगे कि ये इंपॉर्टेंट है, ये डालना चाहिए, अगर वो आ गया, मतलब इन फिफ्टीन क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन तो है ही जो आप लोग पक्का आएगा, अदरवाइज बेटा दोनों क्वेश्चन इन्हीं क्वेश्चंस में से आ जाएगा, ठीक है। सो चलिए आज का टेस्ट स्टार्ट करेंगे। आज का बेटा जो टेस्ट है आपका सिक्स से लेके सेवन पी एम तक आपका टेस्ट होगा और बेटा ये टोटल टेन मार्क्स का टेस्ट है। बेटा अपनी टाइम देख लिया करो, अपनी वॉचेस एक्सेट्रा अपने पास रखो, टाइम लगाकर ही चलो कि इतने टाइम में आपका इतना क्वेश्चन कंप्लीट होना चाहिए। अदरवाइज बेटा लॉन्ग क्वेश्चन के लिए ट्वेंटी मिनट्स सफिशिएंट है। ट्वेंटी मिनट्स के अंदर अंदर अपना पेपर कंप्लीट करें, ट्वेंटी मिनट में सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट करें, मतलब फोर्टी मिनट्स में आपका टेस्ट कंप्लीट होना चाहिए। तभी बेटा मान के चलो कि आपके फाइनल पेपर में आपकी स्पीड बनेगी, प्लस आपका जो पेपर है टाइम पे कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है जी। सो फर्स्ट क्वेश्चन टेस्ट के अंदर है using Gauss law derive an expression for the electric field intensity due to a long thin wire of uniform linear charge density. First question आपने ये करना है। अभी बेटा एक क्वेश्चन मैं यहीं पे डाउट आप लोगों का क्लियर कर देती हूँ। Using Gauss law, Gauss law की ਵਰਤੋਂ करके, ठीक है, इसको यूज करके आपने नेक्स्ट ड्राइव करना है। डजेंट मीन कि आपने गॉस लॉ की डेफिनेशन लिखनी है या फिर इसको ड्राइव करना है, प्रूव करना है, कुछ नहीं बोला उन्होंने प्रूव करने के लिए, ना स्टेट एंड प्रूव वगैरह कुछ नहीं लिखा यहाँ पे। उन्होंने बोला गॉस थ्योरम को यूज कर कर derive an expression for the electric field intensity, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी को आपने ड्राइव करना है।
हाँ, अगर आप लोगों को hundred and hundred and one percent sure है कि आपको गॉस थ्योरम की डेफिनेशन बहुत अच्छे से आती है तो डेफिनेशंस लिख दो, ठीक है। डेफिनेशन लिखने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन आपको अगर डाउट है कि नहीं हमें नहीं आ रहा, सो उसकी डेफिनेशंस एक्सेट्रा को इग्नोर करो, क्योंकि उन्होंने बोला ही नहीं है लिखने के लिए। सो ड्राइव करने के लिए बोला है, ड्राइव करो। So next question, next test का क्वेश्चन है, derive an expression for the capacitance of a parallel plate capacitor when a dielectric slab is introduced between plates of a capacitor. जब पैरेलल प्लेट कैपेसिटर के अंदर डाइलेक्ट्रिक स्लैब को इंसर्ट करेंगे उसकी डेरिवेशन आप लोगों ने ड्राइव करनी है। सो टोटल हो गया टेन मार्क्स का क्वेश्चन। सो जब बेटा मैंने आपको फिफ्टीन क्वेश्चंस बताए हैं, फिफ्टीन क्वेश्चंस में से जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को डाउट हो कि इसे इसका आंसर हमें नहीं पता, प्लीज़ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दीजिए, ताकि मैं संडे आप लोगों के डाउट्स क्लियर कर सकूँ। संडे वो सारे क्वेश्चंस जिन क्वेश्चंस में आपको डाउट है या जिन क्वेश्चंस का आपको आंसर नहीं पता वो आप लोगों को बता सकूँ। सिर्फ बेटा यही तीन वीडियोस अच्छे से, ये अभी तक चार टेस्ट हुए जिनमें से थ्री थियोरी पेपर वाले टेस्ट हैं। हंड्रेड एंड वन परसेंट बेटा फाइव फाइव मार्क्स के क्वेश्चंस यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएँगे, मतलब यहीं से आएगा पेपर, ठीक है जी। बहुत बुरी किस्मत होगी अगर इससे इसके अलावा कोई और क्वेश्चन आ गया, अदरवाइज यहीं से क्वेश्चन आपके बनेंगे, ठीक है जी। सो जाने से पहले आपने वीडियो को लाइक करना है, मैक्सिमम शेयर करना है, जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं, क्योंकि बेटा फ्री में सीरीज़ मिल रही है, फ्री में आपका बेनिफिट हो रहा है। सो अपनी क्लासमेट, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव्स जिसकी भी हेल्प कर सकते हो फ्री में, फ्री में हेल्प कर दो, ठीक है। जैसे आप बेनिफिट ले रहे हो इसी तरीके से किसी और की भी हेल्प कर दो। आपने telegram channel पे जाना है, telegram channel का जो लिंक है बेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Physics with Rimple ma'am, same बेटा चैनल का नेम है, ठीक है जी। वहाँ पे Physics का प्लस टू का ग्रुप होगा, प्लस टू मतलब 12th Physics का अलग से ग्रुप बना हुआ है, आपने वो वाला ग्रुप ज्वाइन करना है। अदरवाइज अगर आप लोग मुझे पर्सनली मैसेज करोगे, मतलब कर सकते हो, कुछ बच्चों को यही नहीं पता चलता कि पर्सनली कैसे मैसेज करना है। आप लोगों ने ग्रुप के अंदर मैसेज छोड़ दो कि ma'am I want to share my, I want to send my test, मैं आप लोगों को पर्सनली मैसेज कर दूंगी, ठीक है जी। ग्रुप में आप लोग मैसेज कर दो कि I want to send my test, अपना टेस्ट सेंड कीजिए, मैं चेक करके आप लोगों को भेज दूंगी। और ट्राई करें कि बेटा ग्रुप में कोई भी एक्स्ट्रा मैसेज नहीं करना, कोई भी चैटिंग नहीं स्टार्ट करनी किसी के साथ। सो आप अपनी, ताकि मैं ग्रुप बंद ना करूं, ठीक है जी। सो आप लोगों की हेल्प के लिए मैं बहुत कुछ कर रही हूँ, सो प्लीज़ आप भी थोड़ा सा कॉपरेट करें। Physics with Rimple ma'am telegram channel पे आपने जाना है, वहाँ पे 12th Physics का जो ग्रुप होगा उसे आप लोगों ने ज्वाइन करना है। ये बेटा चैनल का नेम है और ये ग्रुप का नेम है।
ग्रुप आपने ओपन करना है, ग्रुप में जाके आपने सिंपल मैसेज सेंड करना है कि टेस्ट सेंड करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, आप लोगों को मैं खुद पर्सनली मैसेज सेंड कर दूंगी और आप अपना टेस्ट सेंड कर सकते हैं। ठीक है जी। So all the very best for your test. Timing कितना है आपका? छः बजे से लेके सेवन फिफ्टीन तक। ठीक है जी। सो अपना टेस्ट कंप्लीट करें और बेटा हार्डली सेवन थर्टी या सेवन फोर्टी फाइव तक आप अपनी जो टेस्ट है वो सेंड कर सकते हैं। प्लीज़ फ़ोटो सेंड करना, पीडीएफ सेंड मत करना। telegram channel पे फ़ोटोज़ को चेक करना थोड़ा सा इजी है। सो फ़ोटोज़ आप लोगों ने सेंड करनी है सेवन थर्टी या सेवन फोर्टी फाइव तक आप अपना टेस्ट सेंड कर सकते हैं। Thank you so much. So जाने से पहले आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना है, मैक्सिमम शेयर करना है और अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thank you so much.